कन्नोज से समाजवादियों का बहुत गहरा और पुराना रिष्टा रहा है और जो सम्मान कन्नोज ने मुझे को दिया है और अखलेश जी को दिया है उसका मैं अभार वेक करती हूँ और ये कहना चाहूंगी कि जिस तरह इस छेत्र का विकास लगातार पिछले 15-20 सालों में ह होता आया है आगे भी 15-20 सालों तक होता रहेगा अब जितनी हमारी थोड़ी बहुत माताया मौजूद है और जितने भी लोग यहां पे हैं जिनके बच्चे हैं तो मैं पूछना चाहूंगी यहां पे जितने भी लोग भरस्त हैं क्या क्योंकि मैं खुद एक माहूं तो मैं पूछना चाहूंगे कि आप लोग कि अपने बच्चों को चौकितार बनाना चाहते हैं आज ही कल ही UPSC का रिजॉल्ट आया है ठीक हमें इस तरह की हमें अज़ेश के रिजॉल्ट आये हैं और हम जानते हैं कि हमारे बच्चे अनिकारी बनने जा रहे हैं तो जो लोग मानते हैं कि देश के वहर बच्चे को चौकितार बनाना चाहते हैं तो मैं कहना चाहूंगी वे सरासर गलत है हमें चाहिए एक अच्छी सरकार को चाहिए है कि वह शिक्षा की तरह बच्चों के ध्यान दे उन्हें ऐसे अफसर दें जिसे कि वह खुद पढ़ लेके अपने पैरों में खड़े हो सके और इसी के साथ 2017 में जब नोट बंदी हुई थी तो कहा गया था कि इससे आतंगवाद खतम हो जाएगा नकसलवाद खतम हो जाएगा कालाधन खतम हो जाएगा लेकिन आज सबसे जादा अगर आतंगवाद कश्मीर में है और रोज हमारा एक नौजवान रोज हमारा एक जवान फॉर्च का जवान रोज एक शहीद हो रहा है तो यह मैं समझती हूँ है मौजूदा सरकार की नकामी है कि रोज पुल्वामा की घटना बहुत ही दुखदाई थी लेकिन पुल्वामा की घटना के बाद भी लगातार हमारे जवान वहाँ पे शहीद हो रहे है लगातार आतंगवाद बढ़ रहा है और मौजूदा सरकार को ये मानना पड़ेगा कि उनकी सरकार जब से आई है हमारे शहीदों की शहादत में बढ़ोतरी लगातार होती रह रही है अब महिलाओं के साथ लगातार उत्तर पदेश में अपराद बढ़ रहे हैं 2017 से आज 2019 है इस सरकारों ने ना केंद्र की सरकार ने और ना राज्य की सरकार ने कुछ किया है और लगातार और कल तो मत्रौ की घटना ही आप जानते होंगे किस तरह एक महिला कॉंस्टेबल के बार तिजाब डाल दिया गया उसको जुलसा दिया गया तो ऐसी नाकारा सरकार को मैं समझती हूँ हम सब मिलके हटाने का काम करेंगे और एक और इस देश को एक नई दिशा और एक वातावरन देने का काम करेंगे और जूटे वादो वाली सरकार कब जाने का समय आ गया है मैं आप सभी से पूरी उमीद करती हूँ मुझे पूरी उमीद है कि इस बार जादा से जादा लोग आप बटन दबा के समाजवादी पार्टी को विज़ई बनाएंगे और मैं विशेश धन्यवाद देना चाहूंगी मैं विशेश धन्यवाद देना चाहूंगी मायवती जी का और शसी संद्र मिश्रा जी का जो आज यहाँ पर आप आए हैं अपना समय निकालके यहाँ पर आके हमारे कारण करम में आपने उपस्तिती दी है मैं आपका अभार और धन्यवाद देती हूँ और आप सभी का जो अच्टे सुभे से आप रुके हैं, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद